Hello friends, welcome to my channel. और आप सभी कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सभी मज़े में होंगे। आज का जो वीडियो है इसमें हम बात करेंगे जेरेनियम प्लांट्स के जो सीड्स हैं वो कैसे कलेक्ट करें। तो जेरेनियम प्लांट जो आपको पता है सर्दियों में अच्छी फ्लावरिंग करता है और सर्दियाँ जो होती हैं उसी में इसके फ्लावर्स आते हैं। उसके बाद गर्मियों में हमें इसे सेव करना होता है नेक्स्ट सीज़न के लिए। तो जो नेक्स्ट सर्दियाँ आए उसके लिए हमें इसे क्या करना होता है कि छाया में जब गर्मियाँ शुरू हो जाएँ तो हमें इसे छाया में रख देना चाहिए। और जो इसके अभी फ्लावरिंग है, अभी देख रहे हैं आपके मेरे इसमें कुछ फ्लावर्स आ रहे हैं और मैंने कुछ जो फ्लावर्स हैं उनको सीड्स देने तक के लिए सेव रखा है प्लांट के ऊपर ही, वरना तो मैं इनको काट देती हूँ, पर मैंने इनको सेव रखा है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये वाला, इसमें ये सारे जो हैं ये सीड्स सूख चुके हैं। ये फ्लावर के बाद आप देख रहे हैं कि जब फ्लावर सूख जाता है वो बंच पूरा का पूरा, तो इसमें नीचे आपको छोटे-छोटे दाने दिखेंगे जो आप ये देख पा रहे हैं, बहुत बारीक से दाने होते हैं और ये इसके सीड्स हैं जिनसे कि हम नया प्लांट जो है वो ग्रो कर सकते हैं। ये आप देख पा रहे हैं स्टिक सी है और उसके अंदर ये ब्लैक सा जो है यही इसका सीड है। तो इस तरीके से आप जो है ये सारे बंच को इस तरह सुखा के फ्लावर के को और उससे भी सीड कलेक्ट कर सकते हैं जो इनके ऊपर आता है। पर बेसिकली हम कहते हैं कि फ्लावर्स जो होते हैं वो जब आके सूख जाएं तो उनको कट कर देना चाहिए उस स्टिक को, ताकि नए फ्लावर्स आ सकें। तो अगर आप ऐसा करते हैं तो भी कोई बात नहीं है, आपको जब सीड्स चाहिए तो उस टाइम पे आप उस स्टिक को सूखने दीजिए। बाकी जो भी फ्लावरों की आती हैं और उनको आप कट करते हैं उन्हें कट करते रहिए ताकि वो अच्छी फ्लावरिंग करे अपने सीज़न में। तो मुझे इसके सीड्स थोड़े कलेक्ट करने थे इसलिए मैंने ये वाला बंच इसका सुखा लिया है। आप चाहें तो इसे नीचे से, ये जो आप देख रहे हैं इसको नीचे से कट करके भी हरे में जैसे इसने फ्लावर दे के बंद कर दिया तो उसी टाइम पे रख के अलग भी धूप में सुखा सकते हैं। और चाहें तो आप प्लांट पे लगे लगे भी इसके सीड्स जो हैं वो ले सकते हैं। तो ये देखिए अभी ये थोड़े फ्लावर दे रहा है, अभी इसका सीज़न थोड़ा बहुत है और जब गहरी गर्मी आएंगी तो इसको हमें सेव करना होगा। और सेव करने के लिए मैंने आपको बताया कि इसको एक तो गर्मियों में पानी बहुत कम देना चाहिए और इसको छाया में रख देना चाहिए। इस प्लांट को धूप तो पसंद है पर वो सर्दियों वाली धूप पसंद है, ये गर्मी वाली धूप इसको नहीं अच्छी लगती है। और इसमें अगर आप रखेंगे तो इसके पत्ते जो हैं वो भी पीले हो जाएंगे और धीरे-धीरे प्लांट मर जाता है। तो आपको नेक्स्ट सीज़न में अगर इसके फ्लावर्स चाहिए तो इसको आपको गर्मियों के अंदर किसी ऐसी जगह पे रख देना चाहिए जहाँ पे इसको धूप ना लगे और इसमें पानी भी आप थोड़ा कम कम दीजिए। और ये देखिए जो इसके पत्ते हैं ये भी आप चाहें तो बड़े-बड़े पत्ते हटा सकते हैं और छोटे पत्ते इसके पास रहने दीजिए और वही धीरे-धीरे ग्रोथ करके आपके नेक्स्ट सीज़न तक तैयार हो जाते हैं। और इसको जो नीचे से आप मॉस से भी कवर कर सकते हैं ताकि इसकी जो मिट्टी है बार-बार ड्राई ना हो। तो उस चीज़ के लिए आप इसको मॉस से या कोई और चीज़ से मल्चिंग कर सकते हैं। तो ये भी इसके लिए सेव करने का एक आइडिया होता है कि ये इस तरीके से आप इसे बचा सकते हैं। बाकी बहुत खूबसूरत प्लांट है और बहुत अच्छे फ्लावर्स देता है, तो अगर आप इसे अभी सेव कर लेंगे तो नेक्स्ट सीज़न में भी आपके ये काम आ जाता है।
आप चाहें तो सीड से भी ग्रो कर सकते हैं, पर वो जब तक बड़ा होगा प्लांट और फ्लावर देगा तब तक काफ़ी सीज़न निकल चुका होता है। तो अगर आप इसी सीज़न में इसको सेव कर लेते हैं तो वो विंटर स्टार्ट होते ही फ्लावरिंग करना शुरू कर देता है, तो वो भी आपके लिए बहुत अच्छा रहता है। तो इसके सीड कलेक्ट करने के लिए सिर्फ यही एक प्रोसेस है जो मैंने आपको बताई है। इस तरीके से आप सीड कलेक्ट कर सकते हैं और उन्हें किसी न्यूज़पेपर में रैप करके या कांच की शीशी में रख सकते हैं सेव करके, और जब आपको इनको ग्रो करना हो रेनी सीज़न में तो ग्रो कर सकते हैं। तो अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो इसे लाइक कीजिएगा, मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए बाय।